DAV class 7 maths chapter 4 exponent and powers की WORKSHEET 5 का क्वेश्चन नंबर 6 है। Find the value of x. हमने x की वैल्यू निकालनी है और हमें गिवन दे रखा है। इसका फर्स्ट पार्ट है सिक्स्थ का, three by four raise to power minus nine, three by four raise to power minus seven, ये मल्टीप्लाई है, is equal to three by four raise to power four x. हमने एक्स की वैल्यू इसमें निकालनी है। तो सबसे पहले हमने देख लिया लेफ्ट हैंड साइड में जो बेस है वो थ्री बाई फोर है और राइट हैंड साइड में भी जो बेस है थ्री बाई फोर है, ठीक है। तो हम बेस यही रखेंगे, थ्री बाई फोर ही रखेंगे। तो हम लॉ ऑफ एक्सपोनेंट लगाएंगे इसमें। देखो बेस सेम है लेफ्ट हैंड साइड में three by four three by four, ठीक है, और मल्टीप्लाई हो रहा है तो पावर हो जाएंगी ऐड, पावर क्या हो जाएंगी, ऐड हो जाएंगी। तो three by three by four raise to power minus nine में क्या ऐड कर देंगे हम, माइनस सेवन ऐड कर देंगे, ठीक है, पावर ऐड होगी। और इधर ऐसे का ऐसे ही लिख देंगे three by four raise to power four x, ठीक है। अब देखो माइनस नाइन और माइनस सेवन को जब ऐड करेंगे तो आएगा माइनस सिक्सटीन, ठीक है। तो आपको पता होगा कैसे ऐड करते हैं, three by four raise to power minus sixteen is equal to three by four raise to power four x. अब देखो लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में, दोनों साइड में जो बेस है वो सेम हो चुका है, ठीक है, three by four three by four है और बीच में इक्वल का साइन है। अगर बेस सेम हो और बीच में इक्वल का साइन हो तो पावर्स क्या हो जाती हैं, इक्वल हो जाती हैं। तो हम बेस को छोड़ देंगे, हम लिखेंगे minus sixteen equal to four x. अब फोर एक्स क्या है, फोर मल्टीप्लाई कर रहा है, एक्स इधर ही रह जाएगा, फोर मल्टीप्लाई कर रहा है, उधर जाके इक्वल के उधर जाके डिवाइड करेगा, सिक्सटीन बाय फोर। जब हम सिक्सटीन को फोर से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आएगा माइनस फोर। तो एक्स की वैल्यू हमारे पास क्या आई, माइनस फोर। यही हमारा क्या है, आंसर है, ठीक है। तो इजी क्वेश्चन था ये। अब इसका नेक्स्ट पार्ट देखते हैं, पार्ट नंबर इसका 2। ये भी ऐसा ही है, देखो सेम वैसा ही क्वेश्चन है। बेस इधर टू बाई नाइन है, इधर भी टू बाई नाइन है और इधर भी टू बाई नाइन है, लेफ्ट हैंड साइड में राइट हैंड साइड में। तो लॉ ऑफ एक्सपोनेंट लगाएंगे। लेफ्ट हैंड साइड की अगर बात करें हम तो two by nine, two by nine base है, तो पावर्स क्या हो जाएंगी, ऐड हो जाएंगी क्योंकि मल्टीप्लाई हो रहा है। Two by nine raise to power minus six plus three, और इधर क्या आएगा हमारे पास? टू बाय नाइन, इधर वैसा का वैसा लिख देंगे, raise to power two x minus one. अब माइनस सिक्स माइनस सिक्स और प्लस थ्री को जब हम ऐड करेंगे तो आएगा माइनस का थ्री, क्योंकि जो सिक्स बड़ा है, जो बड़ा होता है उसी का साइन आता है। बड़ा नंबर सिक्स है और सिक्स का साइन माइनस है तो माइनस आ जाएगा। तो हमारे पास यहाँ पर आया two by nine raise to power minus three is equal to two by nine raise to power two x minus one. अब वही स्टेप लेफ्ट हैंड साइड में क्या है, लेफ्ट हैंड साइड में बेस टू बाई नाइन है, राइट हैंड साइड में भी बेस टू बाई नाइन है और बीच में इक्वल का साइन है। अगर बेस इक्वल हो जाते हैं तो पावर्स भी इक्वल हो जाएंगी। हम पावर जो बेस है उसको छोड़ देंगे, सिर्फ पावर पावर ले लेंगे। Minus three is equal to two x minus one, ठीक है। अब हमने x की वैल्यू निकालनी है, माइनस ये माइनस जो वन है इधर माइनस हो रहा है, जब इक्वल के उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, is equal to two x. अब थ्री माइनस का थ्री है और प्लस का वन है तो क्या आएगा, माइनस का टू, जो बड़ा है उसका साइन आ जाता है। इधर आ गया माइनस का टू और इधर है टू एक्स, ठीक है। अब टू एक्स का मतलब two multiply x, two multiply कर रहा है, इक्वल के उधर जाके टू कर देगा डिवाइड, टू ने डिवाइड कर दिया तो टू को टू से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, वन आएगा, और ये माइनस था तो माइनस वन, ठीक है। तो x की वैल्यू हमारे पास क्या आई, x की वैल्यू आई हमारे पास माइनस वन, ये हमारा क्या है, आंसर है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का थर्ड पार्ट है, five by seven raise to power two divided by five by seven raise to power three x plus one is equal to five by seven raise to power four. देखो इसमें पिछले क्वेश्चन में मल्टीप्लाई था, इस बार डिवाइड है तो डिवाइड वाला रूल हम लगा देंगे। Five by seven base same है तो पावर्स क्या हो जाएंगी, डिवाइड कर रहे हैं तो पावर्स हो जाएंगी सब्ट्रैक्ट, ठीक है, माइनस कर देंगे टू माइनस, अब इसको हमें ब्रैकेट में रखना पड़ेगा, two minus three x plus one is equal to five by seven raise to power four. अब हम इसको सॉल्व करेंगे, टू में से हम माइनस करेंगे थ्री एक्स प्लस वन, तो जब टू ब्रैकेट के बाहर माइनस है तो ब्रैकेट खुलेगी तो साइन चेंज हो जाएंगे, थ्री एक्स प्लस का है तो ये हो जाएगा माइनस का, वन प्लस का है तो ये हो जाएगा माइनस का, ठीक है। तो हमारे पास क्या बचा, माइनस का थ्री एक्स और टू में से वन माइनस करेंगे तो क्या बचेगा, प्लस का वन। तो हमारे पास क्या आया यहाँ पे, five by seven raise to power minus three x plus one is equal to five by seven raise to power four.
अब दोनों तरफ लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों तरफ बेस इक्वल हो चुका है और बीच में इक्वल का साइन है। जब बेस इक्वल हो गया तो पावर्स भी इक्वल हो जाएंगी, तो हम बेस को छोड़ देंगे, सिर्फ हम पावर्स ले लेंगे। Three x plus one is equal to four. अब एक्स की वैल्यू निकालेंगे, माइनस थ्री एक्स को यहीं रहने दो और जो वन है जब उधर जाएगा, ये प्लस का है तो किस चीज़ का हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा, फोर माइनस वन, तो माइनस का three x, four minus one क्या बचेगा, थ्री, और माइनस थ्री एक्स का मतलब है minus three multiply x, three minus three multiply कर रहा है, उधर जाके करेगा अब वो डिवाइड, माइनस थ्री, थ्री से थ्री को डिवाइड करेंगे तो आएगा वन और इस माइनस को लिख लेंगे हम ऊपर, तो x की वैल्यू क्या आएगी हमारी, माइनस वन। तो इस तरह से ये क्वेश्चन हमने करना था। अब इसका फोर्थ पार्ट देखते हैं। फोर्थ पार्ट में क्या है, फोर्थ पार्ट भी डिवाइड वाला है। चलो इसको पहले थोड़ा सा सोल्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास है माइनस सिक्स बाई, इसको ऐसा कैसा लिख लेते हैं, अभी ऐसे ही लिख लिया सेम, डिवाइड का साइन भी सेम लिख लो। पहले इसको हम थोड़ा सा इजी कर लेंगे, सोल्व सिंपल बना लेंगे। माइनस टू के ऊपर फिर पावर माइनस वन है और आपको पता है जब पावर के ऊपर पावर आ जाए तो वो आपस में क्या हो जाती हैं, मल्टीप्लाई, यानी कि माइनस टू और माइनस वन की हो जाएगी मल्टीप्लाई, माइनस टू और माइनस वन, माइनस माइनस की मल्टीप्लाई प्लस, प्लस का टू आ जाएगा। ठीक है, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ minus six by eleven, multiply कर दी हमने पावर की इन दोनों की, तो क्या आ गया टू, माइनस टू और माइनस वन की मल्टीप्लाई क्या आ गई, प्लस का टू। और इधर भी हम ऐसे ही कर देंगे, माइनस किसकी पावर के ऊपर पावर है तो टू इंटू माइनस थ्री यानी कि माइनस सिक्स आ जाएगी पावर। तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं minus six by eleven raise to power minus six. ठीक है, तो ये हमने कर दिया। अब हम इसको आगे सॉल्व करेंगे। तो ये बीच में क्या है, डिवाइड का साइन है और इधर क्या हो रहा है, बेस सेम है, तो डिवाइड है बेस सेम है तो पावर्स हो जाएंगी minus, minus six by eleven, x में से क्या माइनस कर देंगे हम, एक्स में से माइनस कर देंगे टू, एक्स माइनस टू हो गया इधर, और इधर है minus six by eleven raise to power minus six. अब देखो लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में बेस सेम हो चुका है और बीच में इक्वल का साइन है। बेस सेम है तो जो पावर्स हैं वो इक्वल हो जाएंगी, यानी कि बेस को छोड़ देंगे हम, x minus two is equal to minus six.
तो हमारे पास क्या आएगा, x की वैल्यू क्या आएगी, x को यहीं रहने देंगे, टू इधर माइनस है, इक्वल के उधर जाके क्या हो जाएगा, टू प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो x की वैल्यू क्या आई, माइनस का सिक्स है और प्लस का टू है, तो क्या आएगा, माइनस का फोर। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस का फोर, और यही हमारा क्या है, आंसर है। तो ठीक है, तो इस तरह से ये हमने क्वेश्चन करने थे। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, question number seven. Question number seven में हमें दे रखा है पी बाई क्यू की वैल्यू दे रखी है, ये पी बाई क्यू की वैल्यू है two by three raise to power two into one by three raise to power minus four. Find the value of, value हमने निकालनी है इसकी, P by Q minus P by Q raise to power minus two. तो पहले पी बाई क्यू को ही हम सॉल्व करेंगे, तो पी बाई क्यू ले लिया पहले हमने, इसको सॉल्व करेंगे हम। पी बाई क्यू है two by three raise to power two into one by three raise to power minus four. पहले इसको ही हम सॉल्व करेंगे, फिर हम P by Q raise to power minus two की वैल्यू निकाल लेंगे। तो two by three raise to power two, इसको ऐसे लिख लिया। अब ये पावर माइनस में है, माइनस को पॉजिटिव बनानी है अगर पावर तो रेसिप्रोकल लेंगे। वन बाई थ्री का रेसिप्रोकल होता है थ्री, यानी कि three raise to power four. अब इसको आगे हम और सिंप्लीफाई करेंगे, और सिंप्लीफाई करने के लिए हम two by three raise to power two है तो इसको दो बार हम मल्टीप्लाई कर देंगे, इसको दो बार हमने मल्टीप्लाई कर दिया, और three raise to power four है यानी कि तीन की मल्टीप्लाई चार बार करेंगे। अब इसकी हम कटिंग करेंगे, थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, इस थ्री से ये थ्री कैंसिल हो गया, तो हमारे पास बचा क्या, टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, तो हमारे पास बचा है थर्टी सिक्स। ठीक है, तो p बाई क्यू की वैल्यू क्या निकाल ली हमने, p बाई क्यू की वैल्यू हमने निकाली थर्टी सिक्स, और करना क्या है हमने वो देखते हैं अब। P बाई क्यू की वैल्यू थर्टी सिक्स है, हमने निकालनी है P by Q raise to power minus two, इसकी वैल्यू हमने निकालनी है। तो p बाई क्यू की जगह हम क्या लिखेंगे, थर्टी सिक्स, तो हम यहाँ पे p बाई क्यू की जगह लिखेंगे थर्टी सिक्स क्या, raise to power minus two, thirty six raise to power minus two, और thirty six power minus two है इसलिए इसका क्या ले लेंगे हम, रेसिप्रोकल ले लेंगे। थर्टी सिक्स का रेसिप्रोकल बनेगा one by thirty six, power क्या हो जाएगी, पॉजिटिव। रेसिप्रोकल ले लिया तो पावर पॉजिटिव होगी।
अब इसका मतलब क्या है, वन बाय थर्टी सिक्स, दो बार मल्टीप्लाई करेंगे one by thirty six, power two थी क्योंकि, तो वन और वन की मल्टीप्लाई, वन और वन की मल्टीप्लाई वन होती है, और थर्टी सिक्स और थर्टी सिक्स की मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा वन टू नाइन सिक्स, ठीक है। तो ये हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। हमने p by q raise to power minus two की वैल्यू निकाल ली, पहले p बाई क्यू की वैल्यू निकाल ली, फिर इसमें पुट कर दी, ठीक है, तो हमारे पास ये आंसर आ गया। तो इस तरह से ये क्वेश्चन हमने करना था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन भी ऐसा ही है, हमें ए दे रखा है और फिर ए की वैल्यू दे रखी है और फिर हमने a raise to power minus three की वैल्यू निकालनी है। पहले हम ए की वैल्यू निकाल लेंगे जो हमें गिवन है। ए क्या है हमें three by five, three by five raise to power minus two divided by seven by five raise to power zero, ठीक है। अब three by five raise to power minus two है तो इसको हम क्या करेंगे, इसको हम रेसिप्रोकल ले लेंगे, फाइव बाय थ्री हो गया और पावर होगी पॉजिटिव, ठीक है। डिवाइड का साइन सेवन बाय जो फाइव है उसकी पावर क्या है, ज़ीरो है। और अब मैंने आपको बताया था जब किसी की पावर ज़ीरो हो तो वो किसके इक्वल होता है, वन के इक्वल होता है, तो यहाँ पे आ जाएगा वन, ठीक है। वन से डिवाइड करेंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वैसा का वैसा ही रह जाएगा, तो इतना ही रह गया five by three power two. इसको अगर आगे सोल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा five by three into five by three, तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और थ्री थ्री जा नाइन। ये हमने किसकी वैल्यू निकाल ली है, हमने ये ए की वैल्यू निकाल ली, ए की वैल्यू निकाल ली। अब हम क्या निकाल लेंगे, ए, हमने निकालना क्या है, a raise to power minus three, इसकी वैल्यू हमने निकालनी है। तो ए की वैल्यू अब पुट कर देंगे हम, ए की वैल्यू है ट्वेंटी फाइव बाय नाइन और रेस टू पावर कितना है, माइनस थ्री। ए की जगह हमने क्या रख दिया, ट्वेंटी फाइव बाई नाइन, क्योंकि हमने यही हमने निकाला था। अब माइनस थ्री है, इसको पावर को पॉजिटिव बनाएंगे तो रेसिप्रोकल ले लेंगे, nine by twenty five raise to power three, power positive होगी। अब पावर थ्री है तो इसको हम तीन बार क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, nine by twenty five into nine by twenty five into nine by twenty five. Nine को तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा सेवन टू नाइन, और ट्वेंटी फाइव को जब ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे और फिर ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा फिफ्टीन सिक्स टू फाइव, ठीक है। तो यही हमारा आंसर है seven hundred twenty nine upon fifteen thousand six hundred twenty five, ये हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। तो इस तरह से आपने ये क्वेश्चन नंबर एट करना था।
अब क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन हमने सिंप्लीफाई करना है। देखो किस तरह से आपने करना है इस क्वेश्चन को, इजी क्वेश्चन है ये भी। अब सबसे पहले क्या है, two by three raise to power two raise to power three, power के ऊपर पावर है तो आपस में हो जाएंगी मल्टीप्लाई, तो हमारे पास आ जाएगा two raise to power two three जा क्या हो जाएगा, टू की थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, सिक्स आ गया यहाँ पे। फिर मल्टीप्लाई का sign, two by three raise to power minus four है, पावर पॉजिटिव बनाएंगे, रेसिप्रोकल ले लेंगे, three by two raise to power four, power positive होगी। नेक्स्ट में क्या है, पावर क्या है, माइनस थ्री है, तो इसका भी रेसिप्रोकल ले जाएंगे। थ्री का रेसिप्रोकल होता है one by three raise to power one, one लिखने की ज़रूरत नहीं है, इंटू वन बाई सिक्स। अब इसको आगे हम सॉल्व करेंगे। जब इसको सॉल्व करेंगे तो देखो जो टू बाई थ्री है उसकी मल्टीप्लाई सिक्स बार करेंगे, कर सकते हैं अगर करना चाहें तो, two by three into two by three, two by three, फिर टू बाई थ्री, फिर टू बाई थ्री, फिर टू बाई थ्री, ठीक है। सिक्स बार हमने मल्टीप्लाई कर दी। फिर थ्री बाई टू की हम चार बार मल्टीप्लाई कर देंगे, three by two, three by two, three by two और थ्री बाई टू। फिर वन बाई थ्री था और फिर उसके बाद था वन बाई सिक्स। अब जो कटिंग होती है उसकी हम कटिंग कर देंगे। थ्री से थ्री कट, इस थ्री से ये थ्री कट, इस थ्री से ये थ्री कट और इस थ्री से ये थ्री कट, ठीक है। ऐसे टू की कटिंग कर देंगे, टू की टू से कट, टू से टू कट हो जाएगा, ये टू से ये टू कट हो जाएगा, ये टू से ये टू और ये टू से हो जाएगा ये टू कट, ठीक है। तो ऊपर क्या बचा हमारे पास, चलो वो लिख लेते हैं पहले हम, ताकि हमें ऊपर बचा हमारे पास टू इंटू टू, ठीक है, और ये वन वन लिखने की ज़रूरत नहीं है। नीचे हमारे पास क्या बचा, three into three into three into six, three into three into three into six. तो ऊपर आया हमारे पास आंसर टू टू जा, अगर करें, अगर देख लो और भी कट रहा है, ये भी कट रहा है, देखो टू थ्री जा सिक्स, चलो ये भी कट रहा है, इसको भी काट देते हैं, टू थ्री जा सिक्स। तो ऊपर हमारे पास बचा टू, क्या बचा टू, और नीचे क्या बचा थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी सेवन थ्री जा eighty one, two by eighty one, ये क्या आ गया हमारा आंसर आ गया, ठीक है। तो इस तरह से आपने ये क्वेश्चन करना था।
क्वेश्चन नंबर टेन है find the reciprocals of reciprocal हमने निकालना है, ये फर्स्ट इसका दिया हुआ है, गिवन है हमें। देखो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि इसको सिंप्लीफाई करेंगे, ये क्या चीज़ है, फिर उसका रेसिप्रोकल कर देंगे। तो पहले हम इसको सिंप्लीफाई ही कर लेते हैं। तो one by two raise to power minus two है, इसको पॉजिटिव पावर में बदलना अगर हम चाहते हैं तो इसका ले लेंगे हम रेसिप्रोकल, यानी कि two raise to power two divided by two by three raise to power minus three है, इसको भी पॉजिटिव पावर बनाएंगे, रेसिप्रोकल ले लेंगे three by two raise to power three, ठीक है। अब two raise to power two है, ये डिवाइड है, डिवाइड को अगर हम मल्टीप्लाई में चेंज करना चाहते हैं तो हमें रेसिप्रोकल लेना पड़ेगा three by two raise to power three का। तो थ्री बाई टू का रेसिप्रोकल बनेगा two by three raise to power three. अब हम इसको आगे सॉल्व करेंगे तो two raise to power two का मतलब है टू इंटू टू और two by three raise to power three का मतलब है इसको हम तीन बार कर देंगे मल्टीप्लाई क्योंकि पावर थी थ्री। अब इसको आगे सिंप्लीफाई करेंगे तो अगर ये कुछ कटता है तो इसमें से हम काट देंगे, नहीं कटता है तो ऐसे लिख देंगे टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, ये आ गया हमारे पास थर्टी टू और नीचे आ गया थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन। तो हमारे पास ये, इसको जब हमने सॉल्व किया तो हमारे पास ये आया, ठीक है। यानी कि thirty two by twenty seven का रेसिप्रोकल क्या बनेगा, twenty seven by thirty two. तो अगर आप लिखना चाहें तो ऐसे लिख सकते हैं कि reciprocal of, reciprocal of, reciprocal of, इसका अगर हम रेसिप्रोकल करें, क्योंकि हमने इसको सोल्व कर लिया है, सोल्व करने के बाद जब हमने इसको सॉल्व किया, सॉल्व करने के बाद हमारा क्या आया, thirty two by twenty seven आया। तो इसका reciprocal twenty seven by thirty two. Reciprocal of this is, इसका रेसिप्रोकल कर दो, क्या आएगा, twenty seven by thirty two. ये हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया, ठीक है, समझ गए। ऐसे ही इसका सेकंड पार्ट करना है, पहले सिंप्लीफाई करना है, सिंप्लीफाई करने के बाद हम इसका रेसिप्रोकल लिख देंगे। अब ये तो सिंपल ही था, पावर दोनों की पॉजिटिव है तो इसको हम टू बाई फाइव तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे, two by five into two by five. ऐसे ही फाइव बाई फोर को हम दो बार करेंगे क्योंकि पावर टू है, जो कटता है काट देंगे, फाइव से फाइव कैंसिल हो गया, फाइव से फाइव कैंसिल हो गया, ठीक है। और टू टू जा फोर, फिर ये टू से ये टू कैंसिल हो गया, और टू टू जा फोर। तो क्या आया हमारे पास, हमारे पास आया है ऊपर हमारे पास क्या बचा है, ऊपर हमारे पास वन बचा है, ठीक है, कट कुट के वन बचा है और नीचे फाइव और टू, फाइव और टू, तो फाइव टू जा टेन, यानी कि इसको हमने जब सॉल्व किया, इस चीज़ को हमने सॉल्व किया तो क्या है वन बाय टेन। तो हम लिखेंगे reciprocal of, reciprocal, reciprocal of two by five raise to power three into five by four raise to power two is, अब ये जो वन बाय टेन है इसका रेसिप्रोकल ले लेंगे, ठीक है, तो वन बाय टेन का रेसिप्रोकल होएगा टेन, टेन बाय वन या टेन, तो ये हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया, ठीक है। तो इस तरह से आपने ये क्वेश्चन करने थे, पहले सिंप्लीफाई करो, सिंप्लीफाई करने के बाद जो आंसर आए फिर उसको आपने पलट देना है, उसका रेसिप्रोकल ले लेना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, express the following as a rational number, eleventh question है, विद पॉजिटिव एक्सपोनेंट। एक्सपोनेंट को हमने क्या बनाना है, पॉजिटिव बनाना है। तो ये बिल्कुल ही इजी क्वेश्चन है। देखो फर्स्ट है इसका पावर क्या है, नेगेटिव है, पावर नेगेटिव है हमारे पास, इसको पॉजिटिव बनाना है। तो पॉजिटिव बनाने के लिए क्या करेंगे, रेसिप्रोकल ले लेंगे, two by three, three by two का reciprocal two by three raise to power four, यही हमारा क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट में देखो, नेक्स्ट भी ऐसे ही सेकंड पावर माइनस थ्री है और फिर सारे की पावर टू है, तो पावर के ऊपर पावर आ गई, पहले इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे। पावर के ऊपर अगर पावर आ जाए तो आपस में हो जाती है वो मल्टीप्लाई, थ्री की मल्टीप्लाई टू से करेंगे तो पावर आ जाएगी हमारे पास माइनस सिक्स, ठीक है। तो पावर क्या आ गई हमारे पास, माइनस सिक्स। अब इसको हम क्या बनाएंगे, पॉजिटिव बनाएंगे। ये तो आप समझ गए होंगे कि थ्री और टू की हमने क्या कर दी, मल्टीप्लाई कर दी, जो रूल लगा दिया हमने, पावर के ऊपर अगर पावर आए तो पावर आपस में मल्टीप्लाई हो जाती है। अब थ्री की पावर माइनस सिक्स है, इसको पॉजिटिव अगर बनाना है तो थ्री का ले लेंगे हम रेसिप्रोकल, थ्री का रेसिप्रोकल होएगा वन बाय थ्री, तो one by three raise to power six, ये हमने पॉजिटिव एक्सपोनेंट में इसको चेंज कर दिया, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट भी ऐसे ही है। अब बेस सेम है तो पावर क्या हो जाएंगी, ऐड हो जाएंगी, मल्टीप्लाई हो रहा है, two plus minus three, power को ऐड किया तो सेवन की पावर क्या आ जाएगी, देखो माइनस का थ्री है और प्लस का टू है तो पावर आएगी माइनस वन, तो यहाँ पे पावर क्या आ गई, माइनस वन, ठीक है। पावर माइनस वन है, इसको पॉजिटिव बनाना है तो सेवन का ले लेंगे हम रेसिप्रोकल, सेवन का रेसिप्रोकल क्या बनेगा, वन बाय सेवन, और पावर आ जाएगी इसकी वन, पावर वन लिखने की ज़रूरत नहीं है।
क्वेश्चन नंबर फोर है इसका, फोर भी ऐसे ही है, पावर के ऊपर पावर है तो सबसे पहले इसको कर दो मल्टीप्लाई फाइव बाई एट, टू की मल्टीप्लाई थ्री से करेंगे टू थ्री जा सिक्स, माइनस का सिक्स आ गया, ठीक है। अब इसको हम क्या करेंगे, पॉजिटिव पावर में अगर हमने बदलना है तो रेसिप्रोकल ले लेंगे फाइव बाई एट का, फाइव बाई एट का रेसिप्रोकल बनेगा एट बाई फाइव, तो रे, रेस टू पावर सिक्स, तो पावर क्या होगी, पॉजिटिव होगी। अब इसका फिफ्थ पार्ट है, ये भी ऐसे ही है, बेस इक्वल है तो पावर क्या हो जाएंगी, मल्टीप्लाई हो रहा है तो पावर हो जाएंगी सबसे पहले ऐड हो जाएंगी power minus three plus five, तो माइनस थ्री प्लस फाइव तो कितना आएगा, पावर आएगी हमारे पास टू। तो पहले से ही यानी कि प्लस का फाइव है और माइनस का थ्री है तो हमारे पास क्या आएगा, प्लस का टू आएगा। तो पहले से ही पॉजिटिव है, इसको आगे करने की ज़रूरत नहीं, तो हमारा आंसर इसमें तो सीधा ही निकल गया। अब नेक्स्ट है इसका सिक्स्थ पार्ट है, सिक्स्थ पार्ट देखो क्या है इसमें, इसको भी ऐसे ही करना है। Eight raise to power three है और eight raise to power five है, ठीक है। तो डिवाइड हो रहा है तो पावर क्या हो जाएंगी, माइनस हो जाएगी। पहले ब्रैकेट वाला सॉल्व करते हैं, eight raise to power three minus five, ठीक है, bracket one multiply eight raise to power minus four. अब इसको आगे करेंगे तो क्या आ जाएगा, eight raise to power minus क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा, और इधर आ जाएगा हमारे पास eight raise to power minus four. ये टू कैसे आया, माइनस का फाइव था और प्लस का थ्री था तो टू आ गया माइनस का, जो बड़ा होता है नंबर उसी का साइन आता है। अब ये दोनों क्या हो गए, ये दोनों हो गए माइनस के, ठीक है, और बेस सेम है, बेस सेम है तो पावर क्या हो जाएगी, प्लस हो जाएगी, माइनस का टू और प्लस करेंगे माइनस का फोर, ठीक है। पावर को हमने क्या कर दिया, प्लस कर दिया, मल्टीप्लाई हो रहा था, ठीक है, तो माइनस का टू और माइनस का फोर क्या हो जाएगा, माइनस का सिक्स हो जाएगा। तो एट की पावर क्या आ गई, माइनस सिक्स, ठीक है। तो अब इसको हम कैसे करेंगे, इसको हमने पावर पॉजिटिव बनानी है तो सी एट का ले लेंगे हम रेसिप्रोकल, तो हम इसको ऐसे लिख लेंगे one by eight raise to power six, ये हमारा आंसर आ गया। और इसको अगर हम दूसरे ढंग से लिखना चाहें तो ऐसे भी लिख सकते हैं, क्योंकि वन की पावर सिक्स तो वन ही होता है, नीचे क्या आ जाएगा एट की पावर सिक्स, ठीक है, ये भी ठीक है, और ऐसे करोगे ये भी ठीक है, ठीक है, ये दोनों आंसर ठीक है। तो इस तरह से हमने ये क्वेश्चन करना था। अब नेक्स्ट देखते हैं question number twelve. Express the following as a rational number with negative exponent. जो एक्सपोनेंट है वो हमने क्या करना है, नेगेटिव लेना है, ठीक है। अब पॉजिटिव नहीं बनाना, नेगेटिव बनाना है। जब हम नेगेटिव से पॉजिटिव बनाते थे तो रेसिप्रोकल लेते थे, ऐसी अगर पॉजिटिव से नेगेटिव बना रहे हैं तब भी हमें रेसिप्रोकल लेना पड़ेगा। अब ये पॉजिटिव पावर है, नेगेटिव बना रहे हैं तो रेसिप्रोकल ले लेंगे, वन बाई सेवन का रेसिप्रोकल होएगा सेवन, तो सेवन और पावर क्या हो जाएगी, नेगेटिव, ठीक है। जब भी हम रेसिप्रोकल लेंगे तो पावर का जो साइन है वो चेंज हो जाएगा। पावर पॉजिटिव थी रेसिप्रोकल ले लिया तो पावर क्या हो जाएगी? नेगेटिव। तो इसने यही कहा था नेगेटिव एक्सपोनेंट बनाना है, हमने नेगेटिव एक्सपोनेंट बना दिया। नेक्स्ट भी ऐसे ही, पहले इसको थोड़ा सा सोल्व करेंगे। Three raise to power two whole power nine, power के ऊपर पावर है तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो थ्री की पावर क्या हो जाएगी? एटीन। अब इस पावर को हमने क्या बनाना है? नेगेटिव बनाना है। नेगेटिव बनाने के लिए क्या करेंगे, पॉजिटिव से नेगेटिव बना रहे हैं तो रेसिप्रोकल फिर से लेना पड़ेगा। थ्री का रेसिप्रोकल होता है वन बाय थ्री और जो पावर क्या हो जाएगी वो नेगेटिव हो जाएगी। ठीक है, समझ गए। नेक्स्ट है, नेक्स्ट भी थोड़ा सा इसको सोल्व करेंगे। बेस सेम है तो पावर हो जाएंगी ऐड, क्योंकि मल्टीप्लाई हो रहा है, तो थ्री प्लस टू, तो फाइव की पावर क्या आ गई? फाइव आ गई। फाइव की पावर फाइव आ गई। इसको नेगेटिव बनाना है तो फाइव का ले लेंगे रेसिप्रोकल, फाइव का रेसिप्रोकल होता है वन बाय फाइव और पावर कर देंगे हम नेगेटिव। ठीक है, रेसिप्रोकल करते ही पावर पॉजिटिव से क्या हो जाएगी? नेगेटिव हो जाएगी। ऐसे इसका फोर्थ पार्ट है, इसको भी ऐसे ही सॉल्व करेंगे। पावर के ऊपर पावर है तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, माइनस एट बाय नाइन की पावर क्या हो जाएगी? सिक्स हो जाएगी। अब इसको हमने बनाना है नेगेटिव, पॉजिटिव से नेगेटिव बनानी है पावर, तो क्या करेंगे, एक्सपोनेंट को जो बेस है उसको ले लेंगे, उसका रेसिप्रोकल ले लेंगे माइनस नाइन बाई एट और raise to power minus six. ठीक है, अब फिफ्थ है, फिफ्थ भी ऐसे ही करेंगे हम। ठीक है, तो five by seven, five by seven है और बेस सेम है और डिवाइड हो रहा है तो पावर सबसे पहले क्या हो जाएंगी? माइनस हो जाएंगी, थ्री माइनस टू, तो क्या आया हमारे पास? Five by seven raise to power plus one, power क्या आ गई? वन आ गई, प्लस का वन आ गई, तो इसको नेगेटिव बनानी है तो रेसिप्रोकल ले लेंगे सेवन बाय फाइव और पावर क्या हो जाएगी? नेगेटिव माइनस वन। बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। अब इसका लास्ट क्वेश्चन है और ये वर्कशीट का भी लास्ट क्वेश्चन है। देखो कैसे करना है, ये भी ऐसे ही होएगा। अब हमारे पास क्या है, two raise to power six है और two raise to power five है और डिवाइड हो रहा है तो बेस इक्वल है तो पावर क्या हो जाएंगी? माइनस हो जाएंगी। और इधर था हमारे पास two raise to power two, तो हमारे पास आया two raise to power one into two raise to power two. अब मल्टीप्लाई हो रहा है तो पावर क्या हो जाएंगी? पावर हो जाएंगी ऐड, क्योंकि बेस इक्वल है। पावर ऐड कर दी हमने, मल्टीप्लाई हो रहा है तो हमारे पास आया two raise to power three, तो two raise to power three आ गया हमारे पास, मगर हमने पावर पॉजिटिव नहीं लेनी, पावर लेनी है हमने नेगेटिव, तो रेसिप्रोकल ले लेंगे। टू का रेसिप्रोकल होगा वन बाय टू और यहाँ पे जो पावर है वो हो जाएगी नेगेटिव। ठीक है, तो इस तरह से ये वर्कशीट हमने करनी थी, हमने कंप्लीट कर ली। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।